दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे नए वीडियो पहुंच सके आप तक सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं मनिश कुमार खत्री आप सभी कहता है दिल से स्वागत करता हूँ और आज का यह जो वीडियो हम बना रहे हैं वो इसलिए बना रहे हैं क्योंकि जनरली आपने मारूती सुजू की कार के पीछे यह जो स्क्रीन पर सब्द लिखे वे आ रहे हैं LXI, VXI, ZXI, ZXI Plus या LDI, VDI, ZDI, ZDI Plus अक्सर आपने देखे होंगे यह लिखे वे उनके पीछे तो इनका क्या आर्थ होता है इससे गाड़ी के बारे में हम कैसे जान सकते हैं यह कौन सी गाड़ी है इसमें क्या फीचर से यह पैट्रोल है यह डीजल है इन तीन सब्दों मे सारी डीटेल्स छेपी होती है उसकार के बारे में इसलिए यह वीडियो बनाया गया है ताकि आप भी इसे जान सके अच्छी डीटेल्स है और जिनको यह पता है वो भी पूरा वीडियो इसलिए देखें क्योंकि उन्हें भी इनका टेक्निकल नाम नहीं मालूम इसलिए मैं निवदन करता हूँ कि आप इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको अच्छी तरह से पता चल पाए कि क्या चीज है सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो LXI और LDI वगरे लिखा हुआता है तो इसके तीन सब्द है इसमें से फर्स्ट सब्द आप अलग कर रखा है एकसाई का मतलब होता है पैट्रोल कार जिसमें पैट्रोल भरवाया जाता है और पैट्रोल से ही चलती है और डी आई यानि डीजल कार उसमें डीजल भरवाया जाता है और डीजल से बढ़ती है चलती है एल का मतलब होता है फर्स्ट लेटर एल होता है उसल का system भी नहीं देती वूफर स्पीकर कुछ भी नहीं मिलता यह समझ लीजिए बिल्कुल एक बेसिक सी गाड़ी मिलती है उसे आपको चलाना होता है अगर उसमें कुछ वी वेरियन्ट वी का मतलब होता है फुल ऑप्सन मॉडल में आपको बेस मॉडल से ज्यादा ऑप्सन मिलते हैं जैसे कि उसमें music system होता है चार श्पिकर लगे होएता है और keyless entry का ऑप्सन होता है और काफी इसमें आपको मिल जाते हैं basic गाड़ी चलाने के लिए मनोरंजन के लिए जो basic चीज़ जाई होती है वो सारी इसमें V-variant पर मिल जाती है थर्ड नमबर आता है Z Z का मतलब होता है added features model added features model का मतलब इसमें V-variant से extra features होते हैं जिसमें keyless entry होती है power stop on जो कार करते है on off वो power की उसमें आती है power switch आता है जिससे होती है इसमें चाबी नहीं आती है एक switch लगा हो आता है उससे यह आप direct start कर सकते हैं गाड़ी को और stop भी कर सकते हैं और कई सारे features जैसे वो screen लगी हुई आती है infotainment system वाली वो भी इसमें होती है और जनरली V-variant में 4 speaker आते हैं तो इसमें 6 आते हैं तो यह Z-model का थोड़ा up होता है इसमें added features होते हैं V-variant से और अब company ने नए Z-plus निकालनी शुरू कर दी है Z-plus में और भी ज्यादा features होते हैं इससे करते हैं उसमें alloy wheel और infotainment system यह सारे होते हैं और साथ में अभी एक नया features डाल दिया है जिसमें आप gate के ऊपर switch दिया हुआता है वो switch दबाते हैं गाड़ी का automatic gate खुल जाता है उसमें ना तो आपको keyless entry वाला switch दबाने की जर्द होती है remote अगर आपकी जेब में पढ़ा है तो जेब में पढ़ा रहे हैं नहीं दीजी वो टिक करते ही automatic गाड़ी खुल जाती है और switch बंद करके टिक करते ही automatic गाड़ी का gate बंद हो जाता है यह सारे इसमें detail होती है अच्छा इसे हम डंग से जानने के लिए अगर यह technical नाम आपको confuse कर रहे हैं त हुसे LX-AI कहेंगे और Diesel DIY का मतलब होता है axle car और L का मतलब होता red मोड़। मि aja को हम सँरलस अभों में यह भी कह सकते हैं कि L का मतलब होता है पेस मोडल और V का मतलब होता है middle model, जब का मतलब होता है डीजल की कार होती है यह बेसिक चीज जो मैंने बताई है वो आपने धंग से समझी होगी और अच्छी तरह से जानकारी ली होगी तो मेरा बताने का मक्सद यही था ताकि आपका नॉलेज बढ़ सके आपको सारी जानकारी मिल सके और यह वीडियो अगर आपको ठीक लगा हो तो इसे लाइक कीजीगा सेर कीजीगा सब्सक्राइब कीजीगा चैनल को मेरा बताने का ही मक्सद था आपका ज्यान बढ़ सके धन्यवाद